आज की वीडियो में हम बात एक्ट्रेस कंगना रनौत की करेंगे वे सोशल मीडिया द्वारा अपने किसी न किसी ब्यान को लेकर सुर्ख्यों में रहती ही हैं पर हम इस वीडियो में बात कुछ लोगों द्वारा कंगना को ट्रोल किये जाने को लेकर करेंगे संजे रावत ने कुनाल कामरा को इंटर्वियो दिया इस इंटर्वियो में कुनाल कामरा ने महराष्ट में कंगना के ओफिस को तोड़े जाने को लेकर सवाल किया जिसपर संजे रावत ने अपने जवाब में कंगना को ट्रोल कर दिया सामना के अपनिक स्टाइल है, हेर लाइन, एडिट, अर्टिकल जो हम लिखते हैं सब में, इसलिए लोग पढ़ते हैं, सोचते हैं, अब ऐसा है कि जो लेडी है, क्या उसका नाम? कंगना, एक्ट्रेस है ना, वहाँ, वह एक्ट्रेस है, तो कहां से बोल रही थी कि मैं आ रही हूं और जो खाड़ना उखार रहो हूं, ऐसा है कि एक लेडी का संमाद रखना चाहिए, तो खाड़ दिया, उसके इछा के अनुसार बेमसी ने बुल्डोजर चलाए, उखाड़ कमेडियन मुनावर फारुपकी ने अपने stand-up में कंगना के महरास्टर को पाकिस्तान बोले जाने वाले ट्वेट को लेकर काफी ट्रोल किया, कांगना बुम्बाइ को पाकिसान बोल रही है और इनों ने जेसी बी चलाए जेसी बीपा कर रथ लिखा हो आथ तो प्रोब्लम नहीं आथी बट राष लिखा हो आथ जेसी बीपा यार और सब लोग आगे बाते हैं दो हजार लोग कांगना को एरपोर्ट पे सिक्योरिटी द करने से खुद खड़िये नहीं हम तो कंगना के लिए खड़े कर ना करनी से आप लोग को पताना कर दो बी एम सी का सेट डून रही थी चलाने के लिए वनलोग करना को अफिस होता है वहाला संज़ाई नहीं है तो उसके लिए सूर अच्छा मिल लिया था इनको तो बस मीडिया में रहना है इनके साथ गलत हुआ तो किस हिरो के साथ नहीं हुआ कपिल सर्मा इतने अच्छे कमेडी करते हैं उनका नहीं ओफिस तोड़ा गिया था लेकिन यह स्पेसल है अगर यह बहें जी बस इतना भोल एन उड़ा धाया था और वो डाइनासोर उद्धार ठाकरे ने भेजा था वो डाइनासोर मेरा बाल खीच रहा था अरे वहिन जी का बाल खीचा तुरत के अंसरकारी इसको सिक्योर्टी दे देगी कि देखिए यह हैं हमारी कागनारा नोट सिकर्टी की नहीं है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दोस ग्यारा बारा तेरह अभी कितना बीस-बीस कमांडो लेके घूम रही है काम क्या है तो बॉलिवुड में एक्ट्रेस है इतनी सुरक्षा और इतना सम्मान हमारे दे अफिस रोटने पर कंगना ने महारास्ट्र को लेकर कुछ ट्वीट किया था जिसके बाद राखी सावंद्बे कंगना पर भड़क उठी थी आ गई भीकमंगी मुंबई में अरे क्यों आई कंगना मुंबई में मुंबई आतंगवादियों का शहर है पियोके हैं तो यहां भीकमंगने क्यों आ गई तो रहती वहां जहां थी यहां क्यों आ गई क्या जर्रत है यहां तो हम लोग सब हम सब बॉलिवुड में हम तो सब प्योके वालो है, हम आतंकवादी है यहाँ पर क्यों बिकमंगी आ गई है तो तो बोलिवुड को बहुत गालियां दे रही थी ड्रग एडिक्ट है यहाँ पर सलमान खान बुरा है, रितिक रोशन बुरा है अधित्य पंचोली बुरा है, करन जोहर बुला बुरा है फराखान बुरी है, जितने में बड़े-बड़े डारेक्टर प्रडूसर बुरे हैं, तू अच्छी है तेरे में लगा है कोहिनूर हीरा तू बहुत अच्छी है यहाँ पर इतनी गंदगी है तो भू चाटने कैसे आ गई तू यहाँ हाल ही में कंगना का ट्वीटर अकाउंट बैन हुआ है जिस पर कमेडियन राजीव निगम ने चुटकी ली और कंगना को काफी रोस्ट किया अब ताजी गटना जो होई है एक राष्ट्रवादी शक्ची देश-भक्त देस की बेटी राणी लक्षवी बाई कंगनाराणावत का ट्वीटर वाले खंभार उखाल के ले गए बस यही देखना भचा था अब बताओ यह कंगनाराणावत कहाँ पर उल्टी करेगी पूरा ट्वीटर पका रहता था उससे वो भी उखा के लेके चले गए पहले बंबई में उसका घर उखाड़ दिया चंजरा उतने बोला उखाड़ दिया अब ट्वीटर वाले ट्वीटर वाले सेम बात बोले उखाड़ दिया तुमको ट्वीटर से लोगन हटाया है ना तुम अपना घोड़ा निकालो तल्वाद निकालो और आक्रमर कर दो नहीं लेकिन तो अभी तो शूटिंग भी बंद है वो चार टांगो वाला लकड़ी का टूटा गोड़ा भी नहीं मिलेगा अभी क्या कर दिया हाल ही में कंगना का एक नए वीडियो जारी हुआ है जिसमें वे गंगा में बहती लाशो को नाइजीरिया का बता रही है अभी किसी जाती या धरन विशेश के नहीं है वो वो केरेक्टर हर जगा पाए जाते हैं तो क्यों हम भारतियों में गुस्पैटियों को मिलाकर अल्मूस्ट वन फिप्ट करोड हो चुके फिर भी बहुत कम लोग काम किया ऐसा क्यों है क्या हमें कुछ करना नहीं चाहिए इसके कुछ स्टैप्स नहीं लेने चाहिए क्या मैं भारत सरकार से विनती करते हुं कि ब्लीज इसरैल की तरह आमी में सर्ब करना हर एक स्टूडेंट के लिए कम पनन्सरी कर दिजे हम भी करना चाहते हैं हम भी करेंगे पतना क्वारत को लेकर मीडिया में चल्चाबी देख education इनाजीरिया का बता रहे हैं अब खाते हैं गंगा घाट पर नदी के बीच टापU जैसे MTK गोर से देखिएगा jäहां इंच भर भी जगा नहीं बची बकसर में गंगा नदी में कई शव तेरते दिखे कोरोना से जान गवा रहे लोगों के अंतिम संसकार के लिए शमशान और कब्र काहों में जगा नहीं मिल रही है इसकी सबसे दर्दनाक और डराने वाली तस्वीर बिहार के बकसर से आई है यूपी बॉर्डर से सटे इस जिले में सुमवार को करीब 40 लाशे गंगा नदी के किनारे भेती दिखे शायद कंगना ब्यान देने से पहले तस्वीरे और खबरे देखना भूली गए हम उमीद करते हैं कि कंगना लोगों की मदद के लिए आ गया है ना कि नफरत भरे ट्वीट करें और ऐसे कुछ बयान दे जिससे लोगों का दिल दुखे अगर वे ऐसा करते रहेंगी तो लोग भी उन्हें ट्रोल करते रहेंगे पंजाब टुडे रिपोर्ट